प्रिय छात्रों, Ek Prayas चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए सितंबर 2020 के pratiyogita darpan में जो भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम दिए गए हैं उनके ऊपर चर्चा करूंगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सितंबर 2020 के जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय घटनाक्रम हैं उनके साथ में। तो सबसे पहला जो महत्वपूर्ण तथ्य आया इस प्रतियोगिता दर्पण के हिसाब से कि राफेल विमान से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पे चर्चा दी गई है, जिसमें ये बताया गया है कि पांच राफेल विमानों की पहली खेप 7500 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद भारत पहुंच गई है। काफ़ी लंबी यात्रा थी 7500 किलोमीटर की, जिसमें अपनी इस यात्रा में राफेल ने फ्रांस के मैरिगनक एयरबेस से 27 जुलाई को उड़ान भरा था। फिर चूँकि यह यात्रा बहुत लंबी थी, 7500 किलोमीटर की थी, इसलिए विमान को आराम देना भी ज़रूरी था। तो यूएई के अल डाफरा एयरबेस पर एक दिन का आराम दिया गया इसे, और पुनः 29 जुलाई को भारत के अंबाला एयरबेस पर इसकी लैंडिंग हुई। तो इस तरह से देखा जाए तो तीन एयरबेस इसकी यात्रा में बहुत महत्वपूर्ण रहे। एक तो फ्रांस का मैरिगनक एयरबेस, जहां से 27 जुलाई को उड़ान भरा था। दूसरा अल डाफरा एयरबेस, जो कि कहाँ पे है, यूएई में है, तथा तीसरा भारत के अंबाला एयरबेस पे इसने लैंडिंग की। तो ये तीनों प्रश्न परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण बन जाते हैं कि राफेल विमान अपनी यात्रा के दौरान कहाँ से चला या बीच में कहाँ रुका था या भारत में किस एयरबेस पे इसने लैंड किया। अब अगर बात की जाए तो फ्रांस, मिस्र और कतर के बाद राफेल विमान को हासिल करने वाला भारत जो है चौथा राष्ट्र बन गया है तथा इस विमान को बनाने वाली जो कंपनी है वो फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन कंपनी ने इसे निर्मित किया है। दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है कि हाल ही में भारत ने, चूँकि चीन के साथ काफ़ी तनातनी थी, पाकिस्तान के साथ भी आए दिन हालात अच्छे नहीं रहते हैं, तो इस वजह से भारत ने एक बेहद शक्तिशाली एंटी टैंक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, जिसका नाम क्या रखा गया है, ध्रुवास्त्र। हाल ही में किस राष्ट्र में भारत द्वारा निर्मित सुप्रीम कोर्ट भवन का निर्माण किया गया? तो मॉरिशस के पोर्ट लुई में, मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुई, वहाँ पे भारत द्वारा इस सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन किया गया और यह निर्माण नेबर फर्स्ट पॉलिसी के तहत किया गया है।
कोरोना वैक्सीन वर्तमान के दिनों में काफ़ी चर्चा में है, क्योंकि यह पेंडेमिक पूरे वर्ल्ड में परेशानी का सबब बना हुआ है सबके लिए। तो अलग-अलग राष्ट्रों के द्वारा या वहाँ जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च सेंटर्स हैं, उसके द्वारा वैक्सीन्स डेवलप किए जा रहे हैं। जैसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा कोविशील्ड बनाया जा रहा है, अंतिम परीक्षण के दौर में है। रूस द्वारा भी एक वैक्सीन लॉन्च किया गया है, चाइना को भी एक वैक्सीन का पेटेंट मिल गया है। तो उसी तरह भारत भी वैक्सीन बनाने के दौर में कदम रख चुका है, जिसमें भारत की दो कंपनियों के द्वारा वैक्सीन का विकास किया जा रहा है, जिसमें पहला कोवैक्सीन जो काफ़ी चर्चा में भी रहा है, तो इस जो पहला कोवैक्सीन जो बनाया जा रहा है वैक्सीन, वो भारत बायोटेक के द्वारा बनाया जा रहा है और दूसरा वैक्सीन जाइडस कैडिला के द्वारा बनाया जा रहा है, उसका नाम रखा गया है जाइकोव डी। स्पेस प्रोजेक्ट की विशालकाय मशीन, 70 टन वज़न का यह मशीन जो कि स्पेस प्रोजेक्ट में इस्तेमाल होना था, इसको लेकर एक ट्रक चला था और एक वर्ष लगातार यह चलता रहा। रास्ते में जो भी पेड़ पौधे आए उसको कट करना था, ज़रूरी था। बिजली के पोल या तार जो आते थे उसको शिफ्ट करना था, या जहाँ पे भी रास्ते कहीं टूटे फूटे थे उसकी मरम्मत करके तब उसको आगे बढ़ना था। इस तरह से यह स्पेस प्रोजेक्ट की जो विशालकाय मशीन है उसे लेकर चला ट्रक एक वर्ष में नासिक से तिरुवनंतपुरम पहुंच गया। किस बीमारी के इलाज हेतु स्वदेशी टीके की बिक्री की अनुमति जुलाई 2020 में डीजीसीआई द्वारा दिया गया? तो drug general controller of India जो है उसके द्वारा यह अनुमति दी गई और वह बीमारी है निमोनिया। तो निमोनिया के टीके की बिक्री अब देश में की जा सकेगी। टी नाइन्टी टैंक के लिए रक्षा मंत्रालय ने भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के साथ कौन सा उपकरण खरीदेगी? तो उस उपकरण का नाम होगा mine plough. Basically T ninety tank जब किसी रास्ते से गुजरते हैं और उन रास्तों में अगर पहले से माइंस बिछाई गई हो, बारूद बिछाई गई हो, सुरंग बनाया गया हो, तो उस और जब मिसाइल वहाँ से अगर गुजरे और अगर उसमें ऐसा कोई सिस्टम नहीं हो जिससे वो आइडेंटिफाई कर पाए, तो दुश्मन जो है उस बारूदी सुरंग को विस्फोट करके टैंक को नुकसान पहुंचा सकते हैं, हमारे सैनिकों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो उस नुकसान को ख़त्म करने के लिए, ताकि हमारे सैनिकों को और हमारे टैंक जो है उसको नुकसान ना हो, उसके लिए रक्षा मंत्रालय ने भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के साथ एक करार किया है, जिसके थ्रू वह माइन प्लो इक्विपमेंट को खरीदेगी, जो कि अगर कहीं बारूदी सुरंग है या जिससे किसी चीज़ से टैंक को नुकसान होना है तो उसको प्लविंग करके, मीन्स खुदाई करके और उस जो भी वहाँ पे बारूद वगैरह है उसको निकाल करके पहले हटा देगा मशीन, उसको आइडेंटिफाई करके, और तब वो टैंक आगे बढ़ पाएगा, जिससे टैंक भी सुरक्षित रहेगा और सैनिक भी सुरक्षित रह सकेंगे।
5 अगस्त 2020 को अयोध्या में श्री राम मंदिर के निर्माण की आधारशिला रखने का जो समय नियत किया गया था वह समय क्या था? तो दोपहर बारह बजकर चवालीस मिनट आठ सेकेंड से बारह बजकर चवालीस मिनट चालीस सेकेंड के बीच का जो बत्तीस सेकेंड का समय था, इस समय को निर्धारित किया गया था श्री राम जन्मभूमि के मंदिर के निर्माण की आधारशिला रखने के लिए। तो इस तरह से महत्वपूर्ण राष्ट्रीय घटनाक्रम जो इस सितंबर 2020 महीने की पीढ़ी में दिए गए थे, मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अब जो कुछ महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम है उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो पहला क्वेश्चन है वो यह है कि पोलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंद्रेज डुडा। आंद्रेज डुडा पोलैंड के नए राष्ट्रपति होंगे। पहले भी यही वहाँ के राष्ट्रपति थे, चुनाव के बाद भी दोबारा से आंद्रेज डुडा जो है पोलैंड के राष्ट्रपति होंगे। हाल ही में किस राष्ट्र ने डब्ल्यू एच ओ के साथ अपने संबंध विच्छेद की घोषणा कर दी? तो यह संबंध विच्छेद की घोषणा काफ़ी चर्चा में भी रही थी, जो कि अमेरिका के द्वारा किया गया है। भ्रष्टाचार के मामले में किस राष्ट्र के पूर्व प्रधानमंत्री को 12 वर्ष की कारावास की सजा हुई है? तो मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री थे जिनका नाम था नजीब रज्जाक। भ्रष्टाचार के मामले में उन्हें 12 वर्ष की कारावास हुई है। रूस में नया संविधान लागू हो जाने पर वर्तमान में जो वहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वो अब कब तक बने रहेंगे अपने पद पे? तो 2036 तक वो अपने पद पे बने रहेंगे। भारत तथा यूरोपीय संघ के बीच इस बार जो ऑनलाइन वार्ता हुई है वो कैवी ऑनलाइन वार्ता हुई थी। तो यह पंद्रहवीं ऑनलाइन वार्ता थी। कोरोना पेंडेमिक के कारण वर्चुअल तौर पे ही यह वार्ता संपन्न हुई। मंगल ग्रह पर वातावरण के अध्ययन तथा जीवन के अध्ययन हेतु तीन देशों के द्वारा जुलाई 2020 में अंतरिक्ष यान रवाना किए गए। तो वो कौन-कौन से मिशन है और किन राष्ट्रों द्वारा किया गया है? तो पहला होप मिशन है जो कि यूएई के द्वारा भेजा गया है, दूसरा तियानवेन वन है जो कि चीन का रोवर मिशन है, और तीसरा है प्रिजर्वेंस जो कि अमेरिका के नासा का मार्स रोवर है। तो इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की चर्चा भी संपन्न हुई। Ek Prayas चैनल देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और इसके बाद का जो वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे उसमें आर्थिकी, नवीनतम सामान्य ज्ञान एवं खेल कूद से संबंधित विषयों पर चर्चा होगी। धन्यवाद।